हाई फ्रेंड्स, इससे पहले कि मैं आज की वीडियो में कुछ भी बोलू, मैं उन सभी लोगों को जो ये सोचते हैं कि मैं ये वीडियो पब्लिसिटी के लिए या फुटेज खाने के लिए बना रहा हूँ, आप तुरंत फॉरन से पहले ये वीडियो देखना बंद कर दीज क्योंकि ये वीडियो में आपके लिए नहीं बना रहा हूँ, ये वीडियो बना रहा हूँ मैं अपने दोस्तों के लिए, सुशांत के फैंस के लिए, सुशांत के जाने के बाद उसके जितने भी फैंसे मैं जुड़ा, वो सब मेरे दोस्त बन गए हैं, मेरा परिवार बन और हम सब एक परिवार है, ये परिवार वालों का वीडियो है, आप बाहर वाले हैं, आप प्लीस बीच में गुसने की कोशिश मत कीजिए तो अब बात करते हैं अपने परिवार वालों से, सबसे पहले हम सब को बहुत-बहुत मुबारक कि हमारा जो case है सुशान्त भाई का वो CBI के पास में जाने वाला है बहुँच जल्दी और CBI जब उसमें जाज करेगी तो सच जरूर सामने आएगा इसके लिए सबसे पहले मुबारक के हगदार है आप सब लोग देश की जनता ये करोडो लोग जो सुशान्त के फैंस है जिनका अब मैं भी एक हिस्सा हूँ और हम सब इसका परिवार है और हमारे बाद अगर कोई बधाई का पात्र है तो वो है मिस्टर अर्णब गोस्वामी हमारा टाइगर इशकरन भंडारी और हमारे भीश्मों पितामा सुब्रामन्यम स्वामी जी अब बात आती है इस वीडियो की कि मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ तो मुझे मेरे जो ये परिवार के सदस्या है मेरे दोस्त नए जो बने है इनकी असंख्य गालियों फटकार और डांट के बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मुझे से पूछा गा कि मैं वीडियो क्यों नहीं बना रहा हूँ तो भाईयो मेरी बात ध्यान से सुनिये मैं एक एक्टर हूँ मेरा काम एक्टिंग करना है जब कोई बात नहीं कर रहा था इस case के बारे में तब मेरा वीडियो बनाना समझ में आता था मेरा वीडियो में गुस्सा जाहिर हुआ था अभी सारी दुनिया बात कर रही है case बिल्कुल सही जगा पहुँच गया है जहां पहुँचना चाहिए था तो अब मैं कोई वकील तो हूँ नहीं इश्कालन भंडारी जी की तरह या मैं अरनब की तरह बात नहीं कर सकता अरनब इस अब टाइगर अरनब हम सब के लिए बात कर रहे है तो मुझे अभी कुछ बोलने की ज़रूरत महसूस नहीं हुई मैं इसलिए चुप था और मैं घटना स्थल पर नहीं था जब ये कुकर्म हुआ मुझे उसके बारे में जादा जानकारी भी नहीं है जितना मैं अंदाजे से बोल सकता था यह जितना मैं भावनाओं से बोल सकता था मैंने बोल दिया लेकिन अब वीडियो बनाया है तो आप अपने परिवार के साथ मैं कुछ तо बात करूँगा तो चलिए परिवार के लोग मिल कर एक बात करते हैं रिया चकरवरती के बारे में रिया चकरवरती भगवान भी है ऐसा मत सूचो कि भगवान नहीं है भगवान है और बहुत जोर से मार पड़ती है उसकी अगर तुमसे कोई गलती हुई है हम तुम्हारे से with folded hands, तुम्हारी ही language में with folded hands हम तुमसे ये request करते हैं कि come clean, अभी आके बता दो कि क्या क्या गलत तुमने किया तुम्हारे परिवार ने किया और सुशान के साथ तुमने जो भी किया है बता दो तुम्हारे साथ बहुत नर्मी से पेश आएगी सरकार भी और courts भी और बिहार पुलिस भी बिहार पुलिस बहुत हुस्से में है तुम चूस करने की कोशिश कर रहे थी परिवार पुलिस के पास ना जाओ तुम बोलती हो कि मैं सुशान की प्रेमी का थी मैं गर्फरंड थी उसकी तुम अगर उसे प्यार करती थी तो उसकी शम्शान घाट पर अंतिम्करिया पर जाने से तुम्हे किसने रोका था तुम अंदर ना जाती है, बाहर खड़ी रहती है, गाड़ी में, तुमारे को प्रेस वाले तो बाहर भी कवर कर लेती है, तुम रिया चकरवड़ती उसकी तथा काधित girlfriend होना, सारी दुनिया तुम्हारे उपर वेट कर रही थी तुम नहीं आई क्यों क्यों नहीं आई क्योंकि तुम्हारे मन अंदर चोर था उसके बाद जब एक महीने तक सारी दुनिया ने हला मचा दिया तो तुम्हें लगा कि चलो I'll also join the bandwagon मैं भी CBI की मांग कर देते हूं रिया मत करो ये तुम देखो I don't know तुम्हें कौन लोग सला दे रहे हैं लेकिन वो लोग तुम्हारे हितैशी नहीं है तुम्हारे पेरेंट से पूछो वो तुम्हें सच्ची सला देंगे मैं रिया के पेरेंट से ये रिक्वेस्ट करता हूँ आपकी बच्ची बहुत बड़े मुसीबत में आने वाली है आप लोग प्लीज अपनी बच्ची को बचाने के लिए उसे कहिए कि जो कुछ भी उसने गलत किया है जो पैसे का अगर वो दो एन्फोस्मेंट डिरेक्टरेट अभी सब उगलवा लेगे देखिए सरकार से आप छुपा नहीं सकते हैं मैं यही कहूँगा कि प्लीज और सिधार्थ पैठानी तुम उस घर में पलते थे भईया कहा है तुमारे संसकार कहा है तुमारे को नहीं सिखाया गया कि जिसके घर में खाना खाते हैं जिसका नमक खाते हैं उसके साथ में नमक हलाली करते हैं यह क्या है हर बात पे एकी बात का रात तुमने अलाप रखा है कि I don't know मुझे कुछ पता नहीं है तुमारा तुम नाम ही यह रख देना चाहिए सिदार्थ I don't know पैठा नहीं तुम हर बात पी कह देते हो अरनब जब सवाल पूछते हैं तो I don't know I don't know I don't know देखो भाई मैं तुमसे बड़े प्यार से कह रहा हूँ क्योंकि जो लोग तुमसे जाच करने आने वाले हैं वो प्यार से बात नहीं करेंगे वो डंडे पर चड़ा देंगे पंके पर उल्डा टांग देंगे तुमारे को और सारी रात ऐसी सूखने देंगे पंके के साथ मत करो ऐसा जो कुछ जानते हूँ वो बता दो और वो चिकना घड़ा जो है संदीब सिंग संदीब सिंग मैं तुमें चैलेंज करता हूँ तुम दुनिया की सबसे बहतरी फिल्म ही बना लोगे न तुम अपने आपको डारेक्टर बोलते हो मैं थोकने नहीं जाओंगा वहां पर तुम इतने ज्यादा इतने ज्यादा गलीज इनसान लगते हूँ बातों से ही मैं कभी किसी को इस तरह की शब्द को इस्तमाल नहीं करता हूँ मैं तुम्हारे लिए करूँगा बिक्योज और कुछ शब्द मिलते नहीं मैं तुम्हें इज़त दे रहा हूँ यह बोलकर भी यह समझ लीजी और मैं क्या को हूँ तुम्हारे बारे में have some conscience तुम्हारी अंतर आत्मा है के नहीं बिल्कुल ही शैतान को बेच के खागा है और तुम लोग बिल्कुल देखो उस लड़के के साथ बहुत गलत हुआ है उसके परिवार ने हिम्मत की हाँ एक मैं और लोगों के नाम लेना भूल गया अंकिता लोखंडे आप जिस जजबे के साथ भूली महेश शटी उनके जो दोस्त हैं अभी तक वो सामने नहीं आये लेकिन खबर आई है कि वो प्राइम विटनेस बनने के लिए तयार है थैंक्यू महेश हम सब की तरफ से जो सुशांत के फैंस है और जो सुशांत का परिवार है केके सिंग अंकल सर और सुशांत की जितनी बहने है मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि आपका एक बेटा चला गया है वो शहीद हुआ है लेकिन आपको हमारी फॉर्म में हाजारो लाखो करोडो बच्चे मिले हैं आपका एक बेटा गया है या आपका एक भाई गया है हम सब आपके भाई हैं मैं उसकी बहनों को ये बोलता हूँ और हाँ एक बहुत इंपॉर्टन चीज़ जितने भी उद्योगपती या स्पॉंसर्स सुषांत को अपनी एड्स में लिया करते थे मैं उन सबसी ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि कीप उन यूजिंग सुषांत इन दोस एड्स आप वही एड्स बापिस दिखाते रही है मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ हम सुषांत की करोडों फैंस है हम सिराफ आपी के प्रोड़क्स करी देंगे हम किसी और के पास नहीं जाएंगे आप लोग जो सुषांत के साथ में आपका करार था आप लोग सुषांत को इस तरह से जिन्दा रख सकते है और मैं आप लोगों से कहता हूँ जो जनता है आप लोगों को अपनी पावर पता चल गए ना कितनी ज्यादा है तो आप लोग उन हीरोस को हीरोस क्यों बनाते हैं जो हीरोस नहीं है आप लोगों को स्क्रीम पर वो हीरो दिखते हैं, आपको इमेज एक पोटरिक की जाती है और आपको लगता है कि यार या अदनी तो कमाल का है वो कमाल के नहीं है, वो कमाल के होते तो सामने आते और मुझ से फूटते कुछ ना कुछ नहीं बोले न, तो आपको अब चूज करना है कि आपका हीरो कौन है अरनब गोस्वामी जैसे, इश्करन भंडारी जैसे, रॉक्टर सुब्रामन्यम स्वामी जैसे हीरो या वो हीरो जो सिर्फ पर पचास लोगों की धुलाई करते हैं और असल में कुछ हो जाए तो मूपे ताला लगा लेते हैं तो मैं ये सब स्पॉंसर से बोलता हूँ वाइडोंट यू टेक अरनब एस यूर मॉडल और इश्करन एस यूर मॉडल या उन military officers या उन air force officers या naval officers या उन police officers को आप लोग अपना मॉडल क्यों नहीं बनाते हैं जन्होंने देश की जनता के लिए अपनी जान दी है या जिने वीर्था के चक्र मिले हैं ट्रस्ट मी आपको बहुत जाधा response मिलेगा आपके products बहुत जाधा भिकेंगे मैं देश की जनता से आवान करूँगा ये एक मुहीम छेड़ देते हैं हम लोग